समय और शब्द दोनों का इस्तेमाल सावधानी से करें, क्योंकि ये दोनों ना तो लौट के आते हैं और ना ही दोबारा मौका देते हैं। तो अगर आप भी सोशल मीडिया साइट्स पर ऐसे ऐसे खिसका खिसका के रील देख रहे हैं सुबह से शाम तक, तो इनका इस्तेमाल सावधानी से करें और सतर्क रहें। आज की क्लास में आप पढ़ेंगे करड़ी। करड़ी क्या है? क्या आप जानते हैं कि किसी भी संख्या के ऊपर ऐसे वर्गमूल का एक ही चिन्ह लगा देना ही करड़ी होती है? नहीं, आपकी भूल है। अगर आपको करड़ी सीखना है, करड़ी क्या है, इनकी पहचान करनी है, तो इस क्लास को अगले सिर्फ पांच और पांच दो बार दस मिनट देखना है, ठीक है। इसमें बताइए कौन कौन करड़ी है, कौन कौन नहीं है। अगर मैं आपसे बोलूं कि भैया हो, इसमें जो ये है कौन सा ट्वेंटी फाइव, ये जो ट्वेंटी फाइव है ये करड़ी है, और ये सॉरी नहीं है, ये क्या करड़ी नहीं है, ये भी करड़ी नहीं है, और ये करड़ी है, और ये है। तो कैसे मैंने कहा, क्या आपने समझा? आप कहोगे कि वो ये चिन्ह तो सब पे लगा है, चिन्ह तो सब पे लगा है, तो क्या सब करड़ी है? नहीं, इसके लिए भी कुछ नियम होता है, कुछ चीजें होती हैं, समझ रहे हो? ये सभी करड़ी नहीं है। दूसरी बात समझना यहाँ पे, अगर मैंने कहा कि मेरे भैया बाबू अगर तीन में अंडर रूट चार को जोड़ेंगे तो क्या होगा, क्या आप जोड़ लेंगे? नहीं, समझना, मेरे साथ बने रहना, अभी सब आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये ऐसे कहीं दिया है और ये ऐसे दिया है, ऐसे, इनको जोड़ेंगे तो क्या होगा, क्या आप बता पाओगे? तीन का अंडर रूट पांच ऐसे गुणा करेंगे तो क्या होगा? अगर हम इनकी जगह पे आपको तीन और चार जोड़ने को बोलते तो आप सात लिख सकते थे, आपने पढ़ा है, है ना, आपका अनुभव है इसमें। लेकिन अगर मैं तीन एक्स में धन चार एक्स जोड़ने को बोलता तो हो सकता था आप कर लेते, क्योंकि ये भी मैं पढ़ा दिया हूं, है ना। हाँ पक्का? अच्छा देखना, अभी भागना नहीं कोई, अभी मिलने वाला है वो जो आपको इंतजार था जिसका। जैसे अगर सेवन एक्स में फोर एक्स का अगर हम गुणा करने को बोलते तो हो सकता था आप अट्ठाईस एक्स का स्क्वायर लिख देते। नहीं दिखान का साइड आएगा का ही मीन्स बगले चलेगा ये ला, बढ़िया। चलिए आइए आइए बात करते हैं, आपको पूरा विस्तार से बताते हैं साथियों। ये क्या था? ये एक दूसरी भाषा थी, ये अलजेब्रा वाला पोर्शन था। ये करड़ी जो है आपके अंगणित के अंतर्गत कुछ अलग चीज है, हम्म आ, इनकी अपनी एक अलग भाषा है, मतलब समझिएगा। इनको जोड़ने का सिंपल सा अलग रूल है, इनको जोड़ने गुणा करने घटाने का अलग रूल है, इनको जोड़ना गुणा घटाना का अलग रूल है। पहले आपको इनका नाम लेना समझना है, ठीक है, कि ये है क्या चीज। आइए मेरे साथ बने रहिएगा, जाइएगा नहीं कहीं भी, मैं आपको दिखाता हूं करड़ी क्या है। एक्स अंडर रूट के अंदर, हाँ रूट के अंदर एक्स और इंटू एन, जहां एक्स और एन का मान कुछ भी हो सकता है, एक पूर्ण संख्या, ठीक है, एक परिमेय संख्या होगी, ओके। रूप वाली धनात्मक अपरिमेय संख्या करड़ी कहलाती है। कहने का यह मतलब जो इसके अंदर संख्या होगी वो तो परिमेय संख्या होगी, अंदर में यक्स एक परिमेय संख्या होगी, लेकिन ये टोटल एक अपरिमेय संख्या होगी।
बात समझा कि नहीं? टोटल क्या होगी? एक अपरिमेय संख्या होगी। अभी एग्जाम्पल जब करेंगे तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, तब तक इसको देख लीजिए, जिसमें यक्स का यनवा मूल ठीक ठीक ज्ञात करना संभव ना हो, जहां यक्स का धनात्मक परिमेय संख्या है। यक्स क्या है? एक धनात्मक परिमेय संख्या है। एक चीज यहाँ पे समझना, यहाँ पर जो यन यक्स का यनवा मूल है वो ठीक ठीक ज्ञात करना संभव ना हो का ये मतलब है कि वो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा। ठीक है, अभी मैं दिखाता हूँ एग्जाम्पल से, सब क्लियर हो जाएगा साफ साफ। आइए पहले तो बेसिक चीज़ें समझिए। अगर ऐसे कहीं बना है तो इसमें जो यक्स है वो करणीगत है, जो ये चिन्ह बना है इसको करणी चिन्ह कहते हैं, और जो ये आगे घात लगा रहता है उसको करणी घात कहते हैं। ठीक है, इसमें एक थोड़ा सा हम और आगे अगर बढ़ जाएं थोड़ा सा, तो इसे करणी का गुणनखंड ऐसे कुछ बोलते हैं। जैसे मान लो कि भैया साहब मैंने ये तो थोड़ा सा लंबा लाइन है बाबा, रुक जा रे तुम, रुक जा, ये इनको मैं यहाँ से दिखा दिया, चलो, और इनको मैं यहाँ मान लो कि यहाँ मैंने पी रख दिया, पी, तो ये क्या है? ये जो पी है ना, ये इसके साथ गुणा में है, मल्टीपल में है, इसकी घात वात नहीं है। समझ गए क्या है ये? करणी के साथ में गुणा में है। अगर ऐसी कोई संख्या मिलती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको इन ऊपर पूरा जो मंडली दिखाई गई है इनके अकॉर्डिंग बनाऊं, तो अगर ऐसे कहीं लिखा है सेवन और अंडर रूट के अंदर, समझना यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है फाइव, और यहाँ पर ये छोटका सा यहाँ पे लिखा है तीन, दिख रहा है यहाँ पे तीन लिखा है इसके नोक पे, आपको थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा क्या लिखा है यहाँ पे तीन। ठीक है बाबू, तो यहाँ क्या है, पाँच क्या है, पाँच करणीगत है, ये चिन्ह जो है ये करणी का चिन्ह है। सात क्या है, गुणा में है, गुणनफल में है पाँच अंडर रूट वाले के, और तीन इसकी घात है। समझ गए पक्का? अच्छा, अगर समझ गए हो तो फिर हम आगे बढ़ें और आपसे कुछ और भी सवाल करते हैं। आइए, बढ़िया है, आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, चलो देखो, मुझे ये बताओ कि अगर मैंने लिखा इकतीस ऐसे करके, और यहाँ पर मैंने लिख दिया चार, और यहाँ पर है गुणा में ये नौ, ठीक है, तो ये बताओ यहाँ करणीगत कितना है, कमेंट करिए, करणीगत कितना है और करणी घात कितना है और करणी का गुणनफल कितना है, वो भी बता दो मुझे। चलो जल्दी कमेंट करिए फटाफट, बताइए। हम्म, बताइए बताइए बताइए, करणी का गुणनखंड बताइए कितना है।
समझे नहीं? जैसे सम संख्या विषम संख्या होता है वैसे इसमें शुद्ध और अशुद्ध करणियां भी होती हैं, शुद्ध और मिश्रित करणी। पहले तो करणी समझ जाओ ना होता क्या है, समझ गए? ठीक है। करणी घात क्या है? करणी घात क्या है बाबू? फोर है। करणी घात कितना है? इकतीस है। और करणी का गुणनफल कितना है? नौ है। बस यही तो था, और क्या था। चलो आगे आगे बढ़े। अब अगर हम आपसे बात करें जोड़ने घटाने वाली, तो वो हम आगे बात करेंगे। पहले मुझे ये बताओ, यहाँ से थोड़ा देखो और समझो प्यार से। देखिए क्लास को पूरा एंड तक देखना है अगर आपका उद्देश्य गणित सीखना है। हम जानते हैं कि अभी आपको बहुत कम समझ में आया, लेकिन थोड़ा टाइम दीजिए, समय दीजिए थोड़ा, चाहिएगा नहीं? एक बार नहीं समझ में आया दोबारा देखिए, तीन बार देखिए, हम आपके साथ हैं, हम आपको सौ बार बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं। आप कमेंट करिए, नंबर नीचे चल रहे हैं उस पर संपर्क करिए, मतलब कॉन्टेक्ट करिए। आइए, एक्स पावर एन एक करणी तभी होगी जब उसका वर्गमूल, घनमूल या चार मूल आदि एक पूर्ण संख्या ना हो। ठीक है, बहुत बड़ी बात है ये। ये करणी का चिन्ह सिर्फ लग जाने से करणी नहीं होती है। अगर उसको हल करने के बाद, अगर उसको हल करने के बाद वो एक परिमेय संख्या आ जाती है तो वो करणी नहीं कहलाती है। मतलब जैसे आप ऐसे समझ लो कि इंसान के रूप में पैदा होना, इंसान का शरीर मिल जाना ही इंसान नहीं बनता है। अगर आपके सारे काम राक्षसी प्रवृत्ति के हैं तो आप इंसान कहने लायक नहीं हो। समझ गए ना? दूसरी भाषा में समझिए, वर्तमान में जो हमारे यहाँ देश में माहौल चल रहा है उसके अकॉर्डिंग कि सिर्फ पंडित परिवार में जन्म लेने से ही कोई पंडित नहीं हो जाता है। समझ रहे हो कि नहीं? उसके कुछ कर्तव्य होते हैं, कुछ काम होते हैं, वो भी करना पड़ता है। सब तो नहीं, जो बात कहते हैं हर किसी पे लागू नहीं होती है। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो चंदन और उस तरीके के कपड़े पहन के घूमते हैं, लेकिन वो बहुत ही गंदा काम करते हैं, मांस मदिरा खाते पीते हैं, वो पंडित थोड़ी हुए, ढोंगी हुए हो। सब पे लागू नहीं होती बात। बहुत से लोग हैं जो बहुत अच्छे से रह रहे हैं, भले वो कुछ दिखावा नहीं कर रहे हैं। तो मेरा कहने का ये मतलब है यहां से इसको जोड़ करके कि सिर्फ वर्गमूल का चिन्ह लगा देने से ही ये करणी नहीं होती है। जैसे देखिए, आइए यहां पे देखिए, इनके जो गुण हैं वो भी मिलने चाहिए। जैसे ये क्या है, करणी है, क्योंकि सत्रह का अगर आप वर्गमूल करोगे तो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी। ये क्या है, करणी है, बट ये करणी नहीं है। चिन्ह तो इस पर भी लगा, ये नहीं है। क्यों? इसलिए नहीं है क्योंकि इसका जब अगर आप वर्गमूल करोगे तो प्लस माइनस में पांच आ जाएगा। करके देखो, आ जाएगा ना पांच। तो ये क्या है, ये करणी नहीं है। यहां पे अगर आप ध्यान दीजिए तो तीन लिखा है, यानी करणी की जो घात है वो तीन है। तो आप इसका घनमूल करोगे और घनमूल करोगे पक्का, तो ये बताओ पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस का अगर आप तोड़ोगे तो क्या होगा, पांच पांच के रूप में जाएगा। करके देखो, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन बार ना, इसका मतलब तीन तीन का एक जोड़ा बन जाएगा। आप कह सकते हो इसका घनमूल पांच होगा, तो ये भी करणी नहीं है, ये भी क्या है, करणी नहीं है। समझ गए ना? इस दस मिनट के वीडियो में आज आप क्लियर कर लोगे कि कौन करणी है कौन नहीं है, कैसे पहचानते हैं। चलिए जवाब दीजिए आगे।
बताइए जनाब, कम समय में ज़्यादा सिखाने की पूरी गारंटी। और इसका अगला पार्ट देखना है तो कमेंट करना कि मुझे नेक्स्ट पार्ट चाहिए, पक्का चाहिए। चलिए देखिए, आइए समझिए, इसका अगर हम वर्गमूल करें साथी मेरे 625 का, तो आपको पता है कि 25 को 25 में गुणा करने पर 625 बनता है। और वर्गमूल करना मैं पहले ही बता चुका हूं, इनके एक जोड़े बनेंगे 25 के, यानी फाइनल में इसका आंसर 25 आ जाएगा, प्लस माइनस। तो ये क्या है, एक Karni नहीं है, ठीक है। अब सवाल ये कि यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं लगा है, अगर कोई चिन्ह नहीं होता है तो क्या होता है, फिर वहां पे घात दो मानी जाती है। याद रखना एक चीज और बहुत बड़ी बात है, जैसे अगर यहाँ पे एफ ए लिखा है पाँच सौ छिहत्तर, यहाँ यहाँ तीन लगा है, यहाँ पे मान लो पाँच सौ छिहत्तर एफ ए लिखा है, यहाँ पे सात लगा है, इसका मतलब यहाँ Karni की घात सात है, यहाँ Karni की घात तीन है। अगर यहाँ कुछ नहीं लगा है तो यहाँ Karni की घात दो हमेशा मानी जाती है। कितना है, दो है, ठीक है। यानी अगर कोई चिन्ह नहीं लगा है तो प्रथम दृष्टया उसको वर्गमूल मानते हैं, ठीक है। अगर घात तीन लग गई तो घनमूल हो गया, चार लग गई तो चार मूल निकालेंगे, लेकिन कुछ नहीं है तो वर्गमूल। तो ये क्या होगा, इसका वर्गमूल करोगे प्लस माइनस चौबीस आएगा, इसका मतलब ये भी Karni नहीं है। इसमें घात तीन है यानी जोड़ा तीन तीन का बनाएंगे, लेकिन तीन सौ तेरह को आप काट पीट के देखो तो इसमें कोई ऐसी गिनती नहीं आएगी जिनको तीन तीन का जोड़ा बना के आप Karni प्राप्त कर सको। तो सो यही है वो हीरो, ये क्या है, Karni है। समझ में आया ना? हम्म, आया समझ में? हर एक परिस्थिति में टिका रहे अपने पे, कोई डाउट नहीं। इनमें आप कमेंट करके मुझे बताना कि कौन कौन Karni है, कमेंट में कमेंट बताना। अगर आपका एफ Karni है तो आप कमेंट में लिखना एफ, अगर डी Karni है तो डी, अगर सभी Karni है तो डी ई एफ, सब लिख देना कमेंट में, ठीक है। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे अगली क्लास अगली वीडियो का लिंक हम आपको डायरेक्ट आपके टेलीग्राम पे भेज दें। PVRstudy सर्च करके ज्वाइन करना, ओके। और पूरी क्लास अच्छे से पढ़ने के लिए pvrstudy का दूसरा चैनल rajkumaryadavsir maths को सब्सक्राइब करें। कुछ और बचा है तो आप बताइए हमें कमेंट करके, हम उसका समाधान करेंगे। और नंबर नीचे चल रहा है उस पर संपर्क करिए। और अगर नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो आप कमेंट में लिखिए यन पार्ट, यन पार्ट मतलब नेक्स्ट पार्ट, या फिर आप नेक्स्ट पार्ट भी लिख दीजिएगा या अगला पार्ट कुछ भी, ठीक है, करिएगा जरूर। और वीडियो को अपनी वाली को अपने वाले को भेज दीजिएगा, जिससे वो भी कुछ सीखे, वो भी आगे बढ़े और आप आगे बढ़े। थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूं तो बता दीजिएगा कि थोड़ा रुक रुक के बोला करिए, सांस वांस लेके बोला करिए, ठीक है। मेरी कोशिश है कम समय में ज़्यादा मिले आपको, क्योंकि आपके पास टाइम कहाँ है। टाइम तो सोशल मीडिया बर्बाद करने के लिए है, काम की चीज़ सीखने के लिए समय कहाँ है किसके पास। याद रखिएगा जिंदगी में सभी के पास 24 घंटे का ही वक्त होता है। तो आज के बाद अगर कोई आपको यह कहता मिले मेरे पास टाइम नहीं है, तो आप समझ लो वो महामूर्ख है। उसके पास बहुत टाइम है, वो या तो टाइम को सही मैनेज नहीं कर पा रहा है, या तो फिर उसके पास अत्यधिक काम है जिस वजह से वो बिजी है। दो चीज़ हो सकता है, लेकिन काम की वजह से बिजी बहुत कम लोग होते हैं। अधिकतर लोग टाइम का सही इस्तेमाल कर नहीं पाते, कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है। तो जो फेल है, जो पास होता है, जो सक्सेस है, जो बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म है, टाइम सबके पास 24 घंटा है, उससे कम उससे ज़्यादा किसी के पास नहीं है। Thank you.